बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारे किचन में आज बन रही है creamy chicken and mushroom fries, जो कि Loaded Fries हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने लिए हैं आलू। आलू मैंने चार लिए थे, उन्हें मैंने काट लिया है french fries के स्टाइल में। तो आप देख सकते हैं मैंने मोटे मोटे आलू काटे हैं। अगर आप चाहें तो आपको अगर बारीक पसंद है तो आप उस तरह के काट लें। उसके ऊपर डाल रही हूँ मैं आधा कप कॉर्नफ्लोर। तो कॉर्नफ्लोर जो है वो मैंने अंदाजे से डाल दिया है और उसे मैं डब्बे का ढक्कन लगा के अब उसे मैं अच्छी तरह से हिलाऊंगी ताकि उसके ऊपर सारा कॉर्नफ्लोर जो है वो एक अच्छा सा कोट हो जाए। और उसके बाद हम चेक करेंगे, देखें कितनी अच्छी सी इस पर लेयर आ गई है। और अब ये हो गया है बिल्कुल रेडी। अब आप देख सकते हैं, मैं आपको उठा के दिखाती हूँ, ये बिल्कुल हाथ पे भी नहीं लग रहा है, चिपक भी नहीं रहा है, ये बिल्कुल अच्छे से कोट हो गया है। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। ये मैंने साइड पे रख दिया, इसकी कोई मैरिनेशन नहीं है, इसमें कोई नमक या मसाला कुछ भी नहीं जाएगा, सिर्फ कॉर्नफ्लावर के साथ ही हमने इसे लगा लिया है। अब मैंने किया है तेल गरम। मैंने तेल गरम चेक करने के लिए एक फ्राइज़ डाल के देखी है, अब ये ऊपर आने लगी है। तो इस वक्त मैं अपनी सारी फ्राइज़ इसमें थोड़ी थोड़ी करके डाल दूँगी। कॉर्नफ्लावर लगाने से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी फ्राइज़ बनती हैं और बहुत ज़्यादा जल्दी बन जाती हैं और इससे तेल बिल्कुल ख़राब नहीं होता। अब आप देख सकते हैं मैंने बहुत शॉर्ट क्लिप दिखाया है सिर्फ इसलिए क्योंकि french fries बनाना कोई मुश्किल बात नहीं है। तो मैंने इसे मीडियम आंच पे जो है फ्राई किया है। तेल बहुत ज़्यादा गर्म था। अब ये बहुत अच्छी सी क्रिस्पी सी रेडी हुई हैं और मैंने साइड पे सारी निकालूंगी। फिर आप एंड पे देख सकते हैं तेल बिल्कुल साफ़ है, इसमें कोई ख़राबी नहीं आई है। अब हम बना लेंगे अपना सॉस। उसके लिए सबसे पहले मैंने डाला है एक टेबल स्पून ऑयल और इसमें डाल दूँगी मैं लहसुन अदरक का पेस्ट, जो क्या है मेरे पास वन टीस्पून। ये डाल देंगे और इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इसे फ्राई करने के बाद मैं इसमें डालूँगी chicken. Chicken जो है मेरे पास वो बहुत छोटे छोटे क्यूब्स हैं। मेरे पास एक chicken ब्रेस्ट था, तकरीबन 100 ग्राम समझ लें आप उसे, और उसको जो है आप कीमा भी ले सकते हैं chicken का अगर आप चाहें तो। मैंने ये बहुत छोटे छोटे जो पीसेस हैं वो मैंने इसमें डाल दिए हैं और ये डाल के मैं इसे थोड़ा सा पकाऊंगी। थोड़ा सा इसे हम फ्राई कर लेंगे और उसमें नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। नमक जो है वो बहुत रोक के इस्तेमाल करें क्योंकि उसके अंदर चीज़ वगैरह भी जाएगी। तो मैंने इसमें डाल दिया उसके साथ हाफ़ टी स्पून के करीब चिली फ्लेक्स, यानी कि कुटी हुई लाल मिर्चें, और ये डाल के मैं इसे मिक्स करूँगी अच्छी तरह से। जब chicken का कलर चेंज हो जाएगा और ये तकरीबन गल जाएगा, क्योंकि बहुत छोटे छोटे पीसेस हैं, ये बहुत जल्दी गल जाते हैं, तो तकरीबन तीन से चार मिनट लगे होंगे और ये हो गया है रेडी। मैंने इसे रख दिया है अब साइड पे। इसे साइड पे निकाल दिया है। जो इसके अंदर ऑयल था वो भी बाकी है, इसी में मैंने एक टेबल स्पून मक्खन डाल दिया है और उसके बाद में मैंने इसमें डाल दिया है दो जो लहसुन के जवे होते हैं उन्हें मैंने चॉप कर लिया है बारीक और वो मैंने इसमें डाल दिया है। जब वो हल्का सा ब्राउन हो गया है इस वक्त मैं इसमें डाल दूँगी डेढ़ टेबल स्पून मैदा। मैदा डाल के इसे मैं फ्राई कर लूँगी ताकि इसका जो कच्चापन है वो दूर हो जाए और इसमें बिल्कुल भी आटे वाली स्मेल ना आए। और इसे डालने के बाद जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा, भुन जाएगा, इस वक्त हम इसमें डाल देंगे दूध।
दूध मैंने डाला है इसमें तकरीबन एक कप। आप चाहें तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, इसकी थिकनेस को चेक करते हुए मैंने एक कप दूध डाला है और दूध डाल के इसे मैं अब मिक्स करती जाऊंगी। इसे अब हमने चलाते रहना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना बन जाएं। इसके साथ में ही डाल दिया है मैंने इसमें नमक, वो भी आप टेस्ट के हिसाब से ले लें, मैंने हाफ़ टी स्पून डाला होगा। और इसके साथ में डाल दिया है मैंने एक टीस्पून भर के ब्लैक पेपर पाउडर, वो डाल दिया है काली मिर्चों का पाउडर। और अब मैं इसे मैं मिलाती जा रही हूँ। आप देखिए ये कितनी जल्दी से थिक होता जा रहा है। इस वक्त मैंने इसमें डाल दी है चीज़। चीज़ मैंने बड़े बड़े जो पीसेस होते हैं उसमें डाली है ताकि इसका जो एक स्ट्रिंग बनती है चीज़ वाली वो थोड़ी लंबी बने, उसकी वजह से मैंने डाली है। बाकी और कोई बात नहीं, आप इसमें जो श्रेडेड होती है वो भी डाल सकते हैं। वो डाल के इसे हम मेल्ट कर लेंगे और उसके अंदर डाल देंगे हाफ़ कप मशरूम्स। और मशरूम्स डाल के हम इसमें डाल देंगे जो हमारे पास पका हुआ chicken था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। ये ऐड करने के बाद इसे मैं कर लूँगी थोड़ा सा मिक्स। अब इस वक्त ये थोड़ा सा ज़्यादा क्रीमी हो गया है। अगर आपको कोई काम है या कोई भी ऐसी चीज़ है तो आप इसे दोबारा गर्म करने के लिए थोड़ा सा दूध डालें और उसको गर्म कर लें तो ये वापस अपनी असली हालत में आ जाता है। अब ये हो गया है मिक्स। और मिक्स करने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है सबसे एंड पे ऑरिगानो। ऑरिगानो हाफ टी स्पून डाल दें आप इसमें और उसके बाद इसे मिक्स कर दें अच्छी तरह से। हमारी जो सॉस है chicken और मशरूम वाली वो बिल्कुल रेडी हो गई है। अगर आप चाहें तो आप चीज़ स्किप कर सकते हैं, ये फिर भी बहुत अच्छी बनती है। इसे मैं कर लूँगी साइड पे। और अब मैंने एक प्लेट में डाल दी है french fries और उसके ऊपर हम सारा ये सॉस डाल देंगे। और ये सारा सॉस इस तरह से हम डालते जाएंगे। आपको जितना चाहिए, जितनी ज़्यादा आपने बनाई है उसके हिसाब से मैं इसे आपको गार्निश करके दिखा रही हूँ। तो ये मैंने डाल दिया है। इसके बाद मैं इसे और ज़्यादा अच्छी तरह गार्निश करूँगी। आप चाहें तो ऑलिव्स डाल दें या कुछ भी। मैंने इस पर डाल दी हैं जैलोपिनोज़ और उसके साथ साथ मैंने इस पर थोड़ा थोड़ा हरा धनिया लगाया है। आप चाहें तो इसमें कॉर्न्स डालें, आप इसमें मशरूम्स के साथ साथ मुख्तलिफ़ चीज़ें जो भी आपको पसंद है वो आप डाल सकते हैं। आप चाहें तो आप इसे chicken के कीमे के अलावा बीफ के कीमे में भी बना सकते हैं, मटन के कीमे में बना सकते हैं। तो नाज़रीन, हमारी बहुत ही मज़ेदार creamy chicken and mushroom fries तैयार हैं, जो कि बहुत ही मज़ेदार तैयार हुई हैं, बहुत ही क्रीमी और चीज़ी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप इसे प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी आपको कैसी लगी है। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching. अल्लाह हाफ़िज़।